नमस्कार, Lead India के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं एक्सप्लेन करूंगा what is Tatkal court marriage, क्योंकि कई सारे कॉल्स हमारे हेल्पलाइन नंबर पे आ रहे हैं और वो पूछ रहे हैं कि तत्काल कोर्ट मैरिज होता क्या, what is तत्काल, तत्काल का मीनिंग क्या है, कई कपल ऐसे पूछ रहे हैं। तो मैं आपको बताऊं कि तत्काल कोर्ट मैरिज का पूरा मतलब मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। सबसे पहले तो एक और बात बताऊंगा कि कई ऐसे कपल हैं जो अभी अंडर एज हैं, कई ऐसे कपल हैं जिसमें लड़के की खुद की एज जो है अभी 18 साल पूरी नहीं हुई है और लड़की की एज भला क्या होगी वो आप सोच ही सकते हैं। हालांकि लड़के भी 17 साल के, लड़का भी 17 साल का, वो बहुत ज़्यादा क्यूरियस हैं, इस बारे में जानना चाहते हैं कि तत्काल कोर्ट मैरिज क्या होता है। तो मैं आपको दोस्तों ये बताऊं कि सबसे पहला चीज़ तो ये है कि आप अपने एज को कंप्लीट होने दीजिए। लड़के की एज तो 21 वर्ष चाहिए। आप सोचिए अगर आपकी एज अभी 18 वर्ष भी है तो अभी 3 साल है आपके कोर्ट मैरिज में। आप 3 साल का समय बिताइए, उसके बाद कोर्ट मैरिज के बारे में सोचिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको जरूर ध्यान रखना चाहिए। दूसरा चीज जो इंपॉर्टेंट है वो तत्काल कोर्ट मैरिज क्या होता है। तो मैं आपको बताऊं कि कई स्टेट्स ने ये प्रोविजन किया है कि अगर किसी व्यक्ति को तत्काल मैरिज रजिस्ट्रेशन कराना हो, तुरंत रिक्वायरमेंट हो उसको मैरिज रजिस्ट्रेशन का, तो उसके पास में एक प्रोविजन हो कि वो जल्दी से जल्दी मैरिज को रजिस्टर्ड करा सके। इसके लिए जल्दी बुकिंग हो, जल्दी फिर मैरिज रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई हो, उसके लिए अलग से फीस भी लगता है और ये फिर काम जो है बहुत स्पीड में जल्दी हो जाता है। जैसे अगर आप दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में दो फीस होता है मैरिज के रजिस्ट्रेशन के लिए। एक फीस होता है जो तत्काल में होता है और दूसरा जो फीस होता है वो नॉर्मल होता है। जो नॉर्मल होता है उसमें मैरिज रजिस्ट्रेशन कराने में कम से कम जो समय लगता है वो 15 से 20 दिन बेयर मिनिमम समय लगता है, जो कि बढ़कर के डेढ़ महीने भी हो जाता है। जबकि अगर आप इसी काम को तत्काल में कराएंगे तो तत्काल में ये अगले दिन ही आप मैरिज को रजिस्टर्ड करा सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपको कोर्ट मैरिज करना और जल्दी सर्टिफिकेट चाहिए तो तत्काल वाला प्रोसेस ही करना चाहिए। मैं आपको यह भी बता दूं कि lead India के माध्यम से जितने भी कोर्ट मैरिज होते हैं वो सभी तत्काल में ही कराए जाते हैं, क्योंकि, क्योंकि कपल को रिक्वायरमेंट होती है कि उन्हें जल्दी मैरिज सर्टिफिकेट मिल सके। हालांकि कई ऐसे कपल भी होते हैं जिनको अरेंज मैरिज करना होता है और अरेंज में पेरेंट्स भी शामिल होते हैं। ये फर्क नहीं होता है कि सर्टिफिकेट उनको कब मिलेगा, इसलिए उनको नॉर्मल तरीके से कराया जाता है, लेकिन कपल जिसमें लव marriage है, जिसमें पेरेंट्स नहीं शामिल हैं, उनका जरूर तत्काल marriage में ही कराया जाता है। marriage का process बिल्कुल सेम होता है जैसे बाकी marriage में होता है कि रिचुअल्स के बाद से कोर्ट में रजिस्टर्ड करा दिया गया, उसकी वैल्यू, सर्टिफिकेट बिल्कुल एक जैसा ही होता है। तो उम्मीद है कि आपको तत्काल court marriage इस वीडियो से समझ में आ गया होगा। फिर भी प्रश्न हो तो जरूर कमेंट में पूछिएगा ताकि आने वाले वीडियोस में जवाब दे सकें। marriage करना हो या किसी भी तरह की इंक्वायरी हो तो double eight double zero triple four triple five पे कॉल कर लीजिए, सुबह नौ बजे से लेकर शाम को आठ बजे तक। Thank you so much for watching this video. Thank you so much.